किसान साथियों, mandi bhavindianews चैनल पर आपका स्वागत है। चलिए देख लेते हैं आज की ब्रेकिंग न्यूज कि किस राज्य में किसानों का कर्ज माफ किया गया है। तो चलिए देखते हैं पूरी खबर। तमिलनाडु के 16 लाख से अधिक किसानों के लिए मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने शनिवार को राज्य में 12,110 करोड़ रुपए की फसल कर्ज माफी योजना की शुरुआत की। उन्होंने शनिवार को नौ किसानों को कर्ज माफी का प्रमाण पत्र दिया। इस सर्टिफिकेट में कहा गया है कि किसानों के द्वारा लिए गए कर्ज का 31 जनवरी 2021 तक 31 जनवरी 2021 तक का बकाया माफ कर दिया गया है। राज्य सरकार की ओर से इस संबंध में विज्ञप्ति जारी की गई है। उप मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री ओ पन्नीरसेल्वम, कृषि मंत्री के पी अंबलगन और मुख्य सचिव राजीव रंजन के नेतृत्व में वरिष्ठ अधिकारियों ने राज्य सचिवालय में आयोजित कर्ज माफी कार्यक्रम में भाग लिया। पलानीस्वामी ने 5 फरवरी को ही सोलह लाख तिरालीस हजार तीन सौ सैंतालीस किसानों द्वारा सोलह लाख तिरालीस हजार तीन सौ सैंतालीस किसानों द्वारा लिए गए बारह करोड़ एक सौ दस करोड़ रुपए के फसली ऋण को माफ करने की घोषणा की थी। उन्होंने कहा था कि इससे किसानों को बिना किसी बाधा के खेती जारी करने का मार्ग प्रशस्त होगा। तमिलनाडु सरकार ने किसानों के लिए जिस कर्ज माफी योजना की शुरुआत की वह किसानों को बड़ी राहत देने वाली है। इसमें किसानों को 12,110 करोड़ रुपए का कर्ज माफ कर दिया जाएगा। कर्ज माफी योजना का लाभ उन किसानों को मिलेगा जिन्होंने कोऑपरेटिव यानी सरकारी बैंकों से कर्ज लिया था। इस फैसले का लाभ सीधे तौर पर सोलह लाख तिरालीस हजार किसानों को होगा। राज्य सरकार ने इससे पहले एक फरवरी को किसानों के लिए अन्य योजनाओं का ऐलान किया था। तब मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने घोषणा की थी कि जनवरी में हुई बारिश के कारण फसलों को हुए नुकसान की भरपाई के लिए तमिलनाडु सरकार राज्य भर में ग्यारह लाख तिरालीस हजार लाख किसानों को सहायता के तौर पर करोड़ों रुपए देगी। तब बताया गया था कि सहायता राशि डीबीटीएल के माध्यम से सीधे किसानों के बैंक खातों में दी जाएगी। सीएम ने कहा था कि भारी बारिश के कारण कुल छः लाख बासठ हजार छः सौ उननब्बे हेक्टेयर में कृषि फसल और अट्ठारह हजार छः सौ पैंतालीस हेक्टेयर में बागवानी फसल नष्ट हो गई। उन्होंने बताया था कि किसानों की समस्या का संज्ञान लेते हुए सरकार ने चक्रवातों से प्रभावित हुए किसानों को राज्य आपदा राहत कोष के निर्दा दिशा निर्देशों से ज़्यादा सहायता देने की घोषणा की।
मुख्यमंत्री ने राज्य के विधानसभा में रूल 110 के तहत किसानों की कर्ज माफी की घोषणा की थी। तब उन्होंने कहा था कि राज्य के कोऑपरेटिव बैंकों से किसानों द्वारा लिया गया 12,110 करोड़ रुपए की फसली ऋण को माफ कर दिया जाएगा। तभी ही उन्होंने कहा था कि राज्य में चक्रवाती तूफान निवार, बुरेवी और भारी बारिश के कारण किसानों की स्थिति बदहाल है, जिसे देखते हुए यह फैसला लिया जा रहा है। जनवरी में तमिलनाडु में काफ़ी अधिक बारिश हुई थी, जिससे फसलों को नुकसान पहुंचा था। एक जनवरी से पाँच फरवरी के बीच राज्य में सामान्य से कई गुना अधिक बारिश हुई थी। इस दौरान सबसे अधिक धान की फसल को नुकसान हुआ था। भारी बारिश से किसानों को हुए नुकसान का मुआयना करने के लिए एक केंद्रीय टीम भी राज्य में भेजी गई थी। राज्य के पुडुकोट्टाई जिला प्रशासन द्वारा जारी प्रेस रिलीज के मुताबिक राज्य में बारिश के कारण धान, मकई, मूंगफली आदि की फसलों को खासा नुकसान हुआ था। वहीं प्रदेश के तंजावुर जिले में धान और मूंगफली के अलावा दाल की फसल को भी काफ़ी नुकसान पहुंचा था। जिले में धान, दाल, कपास आदि फसलों को बारिश के कारण नुकसान हुआ था। किसानों के हित में लिए गए राज्य सरकार के फैसलों से किसानों को काफ़ी राहत मिलने की उम्मीद है। तो किसान साथियों, आपको ये न्यूज़ कैसी लगी? न्यूज़ अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, आगे आने वाले वीडियो के लिए सब्सक्राइब भी कर ले चैनल को।